गुड मॉर्निंग दोस्त, Ashan kitchen में आप लोग को स्वागत है। आज हम बनाएँगे झींगा और बैगन का सब्जी। पानी बॉयल करके हम झींगा को डाल दिए हैं। हल्का सा चला देंगे और ढक्कन से ढक के दो से तीन मिनट के लिए पकने दें। हम चेक करेंगे झींगा को। झींगा उबल चुका है हमारा। हम एक बर्तन में निकाल लेंगे सभी को। एक ले लिए हम फ्राई पिन, झींगा को फ्राई करेंगे। फ्राई पिन में हम डाल दिए दो बड़े चम्मच तेल। अब डाल देंगे हम झींगा। हल्के हाथों से चला देंगे। पकने दे हम झींगा को। झींगा हमारा फ्राई हो चुका है। अब हम ले लिए एक कढ़ाई। कढ़ाई में डाल देंगे हम दो चम्मच तेल। तेल गरम हो चुका है, हम डाल देंगे एक तेज पत्ता, थोड़ा सा जीरा और थोड़ा सा काला सरसों। अब हम डालेंगे इसमें मसाला। मसाला में सरसों, प्याज, मिर्ची चला देंगे, इसको मिक्स करेंगे अच्छे से। अब हम डालेंगे थोड़ा सा अदरक लहसुन, मिक्स कर देंगे। अब डालेंगे हम मसाले। मसाले में थोड़ा सा लाल मिर्च और थोड़ा सा धनिया पाउडर, थोड़ा सा हल्दी पाउडर, थोड़ा सा गरम मसाला, थोड़ा सा जीरा पाउडर और आधा चम्मच नमक। सभी को मिक्स कर देंगे और हम थोड़ा सा पानी डाल देंगे ताकि मसाला जले ना। सभी को मिक्स करेंगे अच्छे से। और हम एक डाल देंगे एक टमाटर, चला देंगे अच्छे से। पकने दें हम थोड़ा टाइम के लिए। अब इसमें डाल देंगे हम थोड़ा सा कस्तूरी मेथी, चला देंगे फिर से।
और हम इसमें डालेंगे बैगन, जो इस तरह से काट लिए हैं पतला पतला पीस में, और सभी को मिक्स कर देंगे, अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब हम डाल देंगे ढक्कन, दो से तीन मिनट के लिए पकने दें। ढक्कन हटा के चेक करेंगे, देखिए सब्जी आधा पक चुका है। मिला देंगे सभी को फिर से। अब हम डाल देंगे इसमें फ्राई हुआ झींगा। मिक्स करेंगे सभी को अच्छे से। मिक्स हो चुका है। हम डाल देंगे एक कप पानी। सभी को फिर से चला देंगे हम। बॉयल होने तक वेट करेंगे। हल्का सा बॉयल हो चुका है, हम डाल देंगे ढक्कन और पकने दे दो से तीन मिनट के लिए। ढक्कन हटा के हम चेक करेंगे, सब्जी बन के हमारा रेडी हो चुका है। देखिए कितने अच्छे सब्जी बने हैं। आप लोग कमेंट और लाइक सब्सक्राइब कीजिएगा प्लीज़ गाइस। वो हम डाल देंगे थोड़ा सा धनिया पत्ता। Okay, thank you all.